नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको दस्त की समस्या से निजात पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। खान पान की गड़बड़ी और पाचन शक्ति की कमजोरी से खाया हुआ आहार ठीक से पच नहीं पाता है और अक्सर पतले दस्त लग जाते हैं। इनका वेग ज़्यादा होने पर व्यक्ति को कमज़ोरी का अनुभव हो जाता है। जब बहुत ज़्यादा ठंडी होती है तब भी यह समस्या हो जाती है। लेकिन दोस्तों, आज हम आपके लिए कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे लाए हैं जिन्हें अपनाकर आप इस समस्या से राहत पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं ऐसे ही कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। दस्त से राहत पाने के लिए पाँच ग्राम जीरा और पाँच ग्राम सौंफ लेकर उसे पीसकर इसका चूर्ण बना लीजिए। फिर एक गिलास पानी के साथ इसका एक चम्मच लीजिए, इससे आपको फ़ायदा होगा। वहीं दस्त लगने पर इसबगोल को दही में डालकर खाने से भी फ़ायदा होता है। इस समस्या के होने पर चार कप पानी में चार छोटी इलायची डालकर तब तक उबालें जब तक पानी तीन कप ना रह जाए। अब इसे ठंडा करके दिन में हर चार घंटे के बाद इसे पीजिए, इससे भी आपको फ़ायदा होगा। खूनी दस्त लगने पर गाय के दूध से बना मक्खन भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इस उपाय को करने के लिए दस से पंद्रह ग्राम मक्खन खाइए और आप चाहें तो साथ में एक गिलास लस्सी भी पी सकते हैं। पेट की गर्मी और दस्त को रोकने के लिए सात से आठ सिंगाड़े खाइए और साथ में एक गिलास लस्सी का सेवन कीजिए। संतरे के छिलके को सुखा लीजिए और पीस कर इसका चूर्ण बना लीजिए। इसी तरह मुनक्के के सूखे बीज पीस कर चूर्ण बना लीजिए। अब इन दोनों की बराबर मात्रा लेकर पानी में घोलकर पीजिए, इससे भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।